ये पांच ऐसे organical fertilizer हैं जिसमें नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है। इससे आपके प्लांट की ऑल ओवर ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और जो न्यू शूट्स होती हैं उनको बूस्ट मिलता है, एनर्जी मिलती है। तो ये कौन-कौन से fertilizer हैं, चलिए मैं आपको वीडियो में बताती हूँ। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? love for gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि आप लोग जान ही गए हैं कि मैं आज आप लोगों से npk में जो नाइट्रोजन होता है उसके बारे में बात करने वाली हूँ और जो कि organical fertilizer हैं। तो ऑर्गेनिकल और केमिकल आप लोग जानते ही हैं, जो organical fertilizer होते हैं वो थोड़ा सा स्लो रिलीज fertilizer होते हैं, लेकिन वो हमारे प्लांट की ग्रोथ को अच्छा करते हैं, हमारी जो सॉइल होती है प्लांट की उसको रिच बनाए रखते हैं। वहीं जो केमिकल fertilizer होते हैं वो सिंथेटिक चीज़ों से बने होते हैं, जैसे डीएपी, यूरिया, पोटेशियम, इस तरीके के और भी बहुत सारे केमिकल fertilizer होते हैं। ये हमारे प्लांट को तुरंत एनर्जी देते हैं, हमारा प्लांट तुरंत ग्रोथ के लिए एक्टिव हो जाता है। लेकिन जो केमिकल fertilizer होते हैं कहीं ना कहीं वो हमारे सॉइल को नुकसान पहुंचाते हैं और अगर क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है तो हमारे प्लांट को बर्न भी कर सकते हैं। पर अगर आप एक उचित मात्रा में यूज़ करेंगे तो ये आपको अच्छा रिजल्ट देते हैं, पर रेगुलर यूज़ से हमारे सॉइल की जो क्वालिटी होती है वो ख़राब हो जाती है। इसीलिए आपको केमिकल fertilizer के साथ साथ organical fertilizer भी प्लांट में यूज़ करते रहना चाहिए। इससे हमारे प्लांट की जो सॉइल होती है वो रिच बनी रहती है, उसमें कोई खराबी नहीं आती है। अब थोड़ा सा मैं आपको नाइट्रोजन के बारे में बताती हूँ कि नाइट्रोजन का हमारे प्लांट्स में क्या काम होता है। नाइट्रोजन पौधे के पत्तों में पाए जाने वाले क्लोरोफिल का ही एक पार्ट होता है, जिसकी हेल्प से प्लांट फोटोसिंथेसिस के द्वारा अपने फूड को बनाता है, मतलब कि वो अपना खाना उसी के थ्रू ही बनाता है। तो इसीलिए नाइट्रोजन हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जो हमारे प्लांट की न्यू ग्रोथ होती है उसमें भी npk में एन का बहुत ही बड़ा रोल होता है। तो मैं आपको यहाँ पे पांच npk के सोर्स बताने वाली हूँ जो कि हमें बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं, मार्केट में भी ईजिली मिलेंगे, ऑनलाइन भी मिल जाएंगे। तो जो सबसे पहला fertilizer है वो है वर्मी कंपोस्ट। मैं आपको जितने भी इस वीडियो में fertilizer के बारे में बता रही हूँ, ये सभी fertilizer आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Amazon Gardening Store का एक लिंक मैं दे दूँगी, वहाँ पे मिल जाएंगे। तो आपको कोई भी fertilizer लेना है तो आप उस लिंक के थ्रू जाके fertilizer को ले सकते हैं।
पहले मैं आपको बताती हूँ कि वर्मी कंपोस्ट होता क्या है। तो वर्मी कंपोस्ट केचुए की खाद होती है। जो केचुए होते हैं अर्थवॉर्म, उनको मिट्टी में छोड़ दिया जाता है और उसमें काफ़ी जो ड्राई लीव्स होती हैं, कुछ गोबर की खाद डाली जाती है और भी इस तरीके की कुछ ऑर्गेनिकल चीज़ें होती हैं जिनको डाल के उसमें वॉर्म को छोड़ दिया जाता है और वो धीरे धीरे उसको डिकम्पोज करके वर्मी कंपोस्ट बना देते हैं। इसे हम यूज़ कहाँ कहाँ कर सकते हैं? सबसे पहले तो जब हम कभी भी अपने प्लांट को रीपॉट कर रहे हैं तो उस समय आप इसे सॉइल में मिक्स कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा fertilizer होता है और प्लांट की ऑल ओवर ग्रोथ में बहुत ही हेल्प करता है। इसके अंदर नाइट्रोजन की मात्रा जो होती है वो मैं स्क्रीन पे लगा दूंगी, आप लोग देख लीजिएगा। बाकी ये प्लांट्स की ग्रोथ में भी हेल्प करता है, मिट्टी की जो क्वालिटी होती है उसको इम्प्रूव करता है और जो हमारी सॉइल पानी दे दे के थोड़ी सी ठोस हो जाती है, जब हम वर्मी कंपोस्ट उसमें रेगुलर बेस पे डालते रहते हैं तो उससे क्या होता है कि हमारी जो सॉइल होती है वो जमती नहीं है, भुरभुरी सी बनी रहती है। तो इसे हमें अपने प्लांट में कब देना है? हम इसे अपने प्लांट में 20 से 25 दिन में एक बार दे सकते हैं। और जब भी आप इसको दें तो प्लांट की सॉइल की पहले अच्छे से गुड़ाई कर लें, उसके बाद अपने प्लांट की हाइट के हिसाब से, एज के हिसाब से आप दो से तीन मुट्ठी डाल सकते हैं। चलिए अब मैं आपको दूसरे fertilizer के बारे में बताती हूँ जिसमें हाई नाइट्रोजन पाया जाता है, तो वो है गोबर की खाद। और गोबर की खाद चाहे वो गाय की हो, भैंस की हो, आप कोई भी कंपोस्ट ले सकते हैं। तो ये हमारे प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये एक organical fertilizer है, लेकिन हाँ, गोबर की खाद को यूज़ करते समय आपको ये जान लेना होगा कि ये कम से कम साल से डेढ़ साल पुरानी होनी चाहिए। ताज़ा या जो चार छः महीने वाली गोबर की खाद होती है वो आप अपने प्लांट को मत दीजिएगा, क्योंकि इसमें नाइट्रोजन बहुत हाई लेवल पे होता है और अगर ये अच्छे से डिकम्पोज नहीं होगी तो ये आपके प्लांट को बर्न भी कर सकती है। इसलिए अगर आप गोबर की खाद लेते हैं तो साल से डेढ़ साल पुरानी लीजिएगा। ये बहुत ही बहुत ही अच्छा fertilizer होता है, थोड़ा स्लो रिलीज fertilizer है, पर प्लांट की ऑल ओवर ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है इसे। गोबर की खाद में नाइट्रोजन के अलावा और भी छोटे-छोटे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे प्लांट्स को कम ही मात्रा में चाहिए होते हैं, पर उनकी भी हमारे प्लांट को बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। गोबर की खाद में जो npk का रेशियो होता है वो थ्री टू वन होता है। तो गोबर की खाद हमें कब देनी है, कितनी देनी है, इसके बारे में चलिए आप बात कर लेते हैं। तो ये आप किसी भी प्लांट को दे सकते हैं, चाहे वो फ्लावरिंग प्लांट हो, चाहे वो वेजिटेबल प्लांट हो, इंडोर प्लांट्स हो या किसी भी तरीके का प्लांट हो, ये एक organical fertilizer है तो आप अपने प्लांट में इजीली दे सकते हैं। ये थोड़ा स्लो रिलीज fertilizer होता है तो आप महीने से डेढ़ महीने के बीच में इसे अपने प्लांट को दे सकते हैं। क्वांटिटी आप दो से तीन मुट्ठी दे सकते हैं या चार मुट्ठी भी कर सकते हैं, जैसा भी आपका प्लांट का साइज़ हो उस हिसाब से।
और हाँ, जब भी आप प्लांट को fertilizer दें तो उसके बाद वाटर ज़रूर दे दें, तभी उस fertilizer में जो भी न्यूट्रिशंस हैं वो आपके प्लांट को मिल पाएंगे। तो कोई भी fertilizer देने के बाद प्लांट को वाटरिंग ज़रूर कर देना है। चलिए अब मैं आपको तीसरे ऐसे organical fertilizer के बारे में बताने जा रही हूँ जिसमें हाई नाइट्रोजन पाया जाता है और जो कि बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। ये है सरसों की खली। और सरसों की खली क्या होती है? जो हमारे चक्कियों पे सरसों का तेल निकाला जाता है, उसके बाद ये जो सूखा हुआ पार्ट होता है वो जो बचता है उसे हम सरसों की खली कहते हैं। और जो साइड में आप देख रहे हैं ये नीम की खली है। तो ये दोनों ही बहुत ही अच्छे और organical fertilizer हैं। इन दोनों में ही नाइट्रोजन हाई लेवल में पाया जाता है। तो मैं आपको यहाँ पे सरसों की खली के बारे में बता रही हूँ। सरसों की खली बहुत ही अच्छा fertilizer है, मैं पर्सनली इसको यूज़ कर चुकी हूँ। अभी फ़िलहाल बरसात चल रही थी तो इसलिए मैं अपने प्लांट्स में इसे नहीं दे रही थी, लेकिन हाँ अब मौसम धीरे धीरे बरसात का ख़त्म हो रहा है तो मैं फिर से इसे अपने प्लांट्स में देना स्टार्ट करूँगी। जो सरसों की खली होती है इसको आप दो तरीके से अपने प्लांट में दे सकते हैं। एक तो इसको पीस के और आप डायरेक्ट सॉइल में डाल दीजिए, पर उससे थोड़ा सा फंगस के चांसेस रहते हैं। लेकिन इसका जब आप fertilizer बनाते हैं, इसको सोक करके और इसको डिकम्पोस्ट किया जाता है और फिर इसका एक fertilizer तैयार किया जाता है। जब आप उस तरीके से इसे अपने प्लांट में देंगे ना, हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरी, आपके प्लांट्स की रुकी से रुकी ग्रोथ भी चालू हो जाएगी। बहुत ही अच्छा fertilizer है। इसे कैसे तैयार करते हैं इससे रिलेटेड वीडियो मैं बना चुकी हूँ, तो मैं आई बटन पर लिंक लगा दूंगी, आप उसको देख के इस fertilizer को बनाना सीख सकते हैं। इसके बाद जिस fertilizer की मैं बात कर रही हूँ वो है चाय की पत्ती, और ये हर घर में आसानी से मिलने वाली चीज़ है। चाय पत्ती में जो npk का रेशियो होता है वो four point twenty five point twenty five होता है। ये हमारे प्लांट की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा है, खासकर जो गुलाब के पौधे होते हैं उसको तो ये बहुत पसंद आता है। इसको देना कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे चाय की पत्ती आपने चाय बनाई और उसके बाद जो बॉईल की हुई चाय पत्ती बच जाती है उसको अच्छे से वॉश कर लीजिए ताकि उसमें जो चीनी है उसका फ्लेवर एकदम ख़त्म हो जाए। उसके बाद इसमें जो अदरक वगैरह है उसको भी आपको हटा लेना है। जब ये अच्छे से ड्राई हो जाए फिर आपको प्लांट को देना है। तो अभी मेरी चाय पत्ती एकदम अच्छे से ड्राई नहीं हुई है तो इसीलिए मैं अभी आपको डायरेक्ट सॉइल में डाल के नहीं दिखाऊंगी, लेकिन हाँ देना कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ।
आपको दो से तीन चम्मच चाय की पत्ती लेनी है और प्लांट्स की गुड़ाई करके सॉइल के ऊपर डाल देनी है और फिर उसे सॉइल में ही मिक्स कर देना है। उसके बाद फिर आपको पानी दे देना है। ये आपके सॉइल को वेल ड्रेन भी बनाती है और प्लांट में जो पानी होल्ड करने की कैपेसिटी होती है उसे भी बढ़ाती है। तो अगर आप ऑर्गेनिकल वे में अपने प्लांट को fertilizer देना चाहते हैं तो ये पांचों fertilizer जिनमें मेन npk जो होता है उसमें nitrogen सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। और क्योंकि ये organical fertilizer हैं तो अगर आपसे गलती से क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है तो भी ये हमारे प्लांट को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। उसके बाद हमारे जो सॉइल है वो रिच बनी रहेगी। और अगर आप लोग चाहें तो बीच-बीच में केमिकल fertilizer का भी यूज़ कर सकते हैं। तो कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।